आज मैं आपको बतूता का जूता यह पढ़ाने जाता हूँ, जा रहा हूँ। देखिए इसमें क्या लिखा है। इब्न बतूता पहन के जूता निकल पड़े तूफान में, थोड़ी हवा नाक में घुस गई, थोड़ी घुस गई कान में। उसके बाद अगला पैराग्राफ है, कभी नाक को कभी कान को मलते इब्न बतूता, इसी बीच में निकल निकल पड़ा उनके पैरों का जूता। उड़ते उड़ते जूता उनका जा पहुंचा जापान में, इब्न बतूता खड़े रह गए मोची की दुकान में। देखिए, यह कविता बच्चों को पढ़ाई के प्रति आकर्षित करने के लिए बनाई गई है और ये बहुत सुंदर कविता है। इसमें लिखा, इब्न बतूता पहन के जूता निकल पड़े तूफान में। एक ऐसे व्यक्ति की कल्पना की गई है जिसका नाम इब्न बतूता है और वह जूता पहनकर तूफान में निकल पड़ता है। थोड़ी हवा नाक में घुस गई और थोड़ी हवा उसके कान में घुस गई। ठीक है, कभी नाक को कभी कान को मलते इब्न बतूता, यानी इब्न बतूता कभी अपनी नाक को मलता है और कभी अपने कान को मलता है। इसी बीच में निकल निकल पड़ा उनके पैरों का जूता। जब वह अपने नाक और कान को मलते रहता है, इसी बीच में उसके पैरों का जूता निकल जाता है। उड़ते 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 जूता उसका जा पहुंचा जापान में, इब्न बतूता खड़े रह गए मोची की दुकान में। और उसका जूता जो था उड़ते उड़ते जापान जा पहुंचा और वो इब्न बतूता मोची की दुकान में ही खड़ा रह गया।